हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे Suzlon Energy Ltd से रिलेटेड। छियालीस रुपए का ये शेयर है, ठीक है, और यहाँ पर आज देख पाओगे तो आज यहाँ पर लोअर सर्किट लगता हुआ नजर आया। आज इसके Q4 के रिजल्ट आए, इसके Q4 के रिजल्ट को एनालाइज करेंगे, एग्जैक्टली क्या होता हुआ नजर आया है वो सब चीज बात करेंगे। बट उससे पहले दो तीन चीजों से रिलेटेड बातें करेंगे और जानेंगे। सबसे पहले ये शेयर मेरे पास है, ठीक है, मेरे क्लाइंट्स के पास है, तो इसलिए बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है। दूसरी चीज, आ, आप हमारे channel I am small cap investor को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है और चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है। सीखने का तरीका क्या है, वीडियोस जाके वीडियोस देखिए, आपको काफ़ी सारी चीज़ें, आपकी क्वेरीज सॉल्व होती हुई नजर आएगी। साथ में आपको बारीकियां सीखनी है, बेसिक्स टू एडवांस हमारा कोर्स कर सकते हो, टेक्निकल में, रिसर्च में, फंडामेंटल में आपको क्यों के जवाब मिलते हुए नजर आएंगे कि शेयर क्यों भागता है, क्यों गिरता है, है ना। आपको सारे क्वेरीज आपकी सॉल्व की जाएगी। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online notes सब कुछ दिया जाएगा। एक बार कोर्स कंप्लीट किया, पीछे मुड़ के जरूरत नहीं पड़ेगी आपको देखने की। सिंपली आप छः महीने से एक साल की प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आपको चीज़ें ऑटोमेटिकली समझ में आने लग जाएगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। कोर्स की इंक्वायरी करिए, व्हाट्सअप कॉल मैसेज कर सकते हो और साथ में काम भी करना है तो आप हमसे, हमारे साथ मिलके यहाँ पर काम भी कर सकते हो। आपको अच्छा खासा कहीं ना कहीं तक आप पहुंचते हुए नजर आओगे हमारे साथ जुड़ने पर, आपको इस चीज का मैं एश्योरेंस दे सकता हूँ। बाकी हम बात करते हैं यहाँ पर सुजलॉन की। सुजलॉन एनर्जी की अगर हम बात करें, कंपनी करती क्या है, क्या बिजनेस मॉडल है, है ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं तो आपको समझ में आएगा। ये one of the leading global renewable energy solution providers है। It is a vertical integrated WTG manufacturer है। It also uh, undertakes installation of O and M of all WTG sales, है ना। Operation include design, development and manufacturing of all major component including rotor blade, है ना, tubular tower, generation, control equipment, uh, gears and nacelles. तो यहाँ पर देखिए उनके मैन्युफैक्चरर से रिलेटेड और डेवलपमेंट से रिलेटेड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे इनकी वेबसाइट पर जाओगे ना तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा ये विंड एनर्जी और अलग-अलग सोलर एनर्जी से रिलेटेड ये कंपनी काम कर रही है। यहाँ देखिए Suzlon reach 20 gigawatt of world wide wind energy installation, और इंडिया में ही नहीं, out of, out of India में भी यहाँ पर इनकी सब्सिडरीज है यूके वगैरह में, है ना। Number one in in India's renewable sector, तो twenty thousand four fifty plus megawatt installation capacity है, है ना। यहाँ पर देखेंगे तो अच्छा खासा कंपनी यहाँ पर ग्लोबली और हर जगह पर काम करती हुई नजर आ रही है। विंड से रिलेटेड इनका ज़्यादा अच्छा काम यहाँ पर दिखाई देता है, तो जाके एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए, है ना, आपको यहाँ पर प्रोडक्ट समझ में आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए विंड टर्बाइन जनरेटर ये बनाते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा सर्विसेज आप देखना चाहते हो, सर्विसेज से रिलेटेड यहाँ पर बात कर ली इनके multi brand and OEM services से रिलेटेड आप जानना चाहते हो, ओके, वो यहाँ पर आपको पता चलती हुई नजर आएगी किस तरीके से कंपनी काम करती हुई नजर आ रही है। इंडिया में ही नहीं, वर्ल्ड वाइड ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है।
अब आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं और जानते हैं इसका कंपनी से रिलेटेड, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए बासठ हजार अड़सठ करोड़ रुपए की कंपनी है, तो मिड कैप कंपनी है। जब मिड कैप कंपनी की बात की जाए तो हमेशा याद रखिएगा कि शेयर जब भागेगा तो अच्छा खासा भागेगा, ठीक है ना, जो कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि किस तरीके से नौ रुपए वाला शेयर लगभग पचास रुपए तक होता हुआ नजर आया है। बट जब गिरेगा तो इस चीज को भी याद रखिएगा कि चार सौ रुपए वाला शेयर यहाँ पर कुछ पैसों और कुछ रुपए का भी यहाँ पर होता हुआ नजर आया। तो इसलिए सही टाइम पे एंट्री और सही टाइम पे एग्जिट दोनों करना आना चाहिए, जो हम अपने कोर्स में इसमें बताते हैं। तो आप इसकी इंक्वायरी यहाँ पर कर सकते हो। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, 86 का पीई है, ठीक है, इंडस्ट्री का पी 54 का है, तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि शेयर थोड़ा सा क्या है, महंगा है। आरओसी आरओई ठीक ठाक है, बट स्टिल पीई के बेस पे हम काम नहीं करते, आरओसी आरओई के बेसिस पे काम नहीं करते। क्यों नहीं करते? आरओसी आरओई और पीई हमेशा याद रखिए, प्राइस के जैसी शेयर का प्राइस बढ़ने लग जाएगा ये भी बढ़ने लग जाएंगे, घटने लग जाएगा ये भी घटने लग जाएंगे। तो इस चीज को आपको थोड़ा सा गौर फरमाना है। दूसरी बात, हम अगर बात करें प्लेजिंग, किसी तरीके की प्लेजिंग नहीं है, डेट फ्री लगभग शेयर है, है ना। और आप यहाँ पर देखेंगे फेस वैल्यू दो की नजर आती है और डिविडेंड कंपनी अभी तक देती नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप जिस तरीके का चार्ट है आप समझ ही पा रहे होंगे कि डिविडेंड क्या देती हुई नजर आएगी। यहाँ पर हम बात करते हैं कंपनी के नंबर्स की। आज यहाँ पर लोअर सर्किट लगा है। लोअर सर्किट लगने के पीछे का रीजन क्या है, कंपनी के क्या है, नंबर आते हुए दिखाई दिए। तो नंबर आए तो क्या हुआ, नंबर आते ही साथ लोगों ने डीपली एनालाइज तो नहीं किया, बट लोगों ने क्या किया, उसका एंटिसिपेशन करते हुए नजर आए। किस बेसिस पे, क्योंकि मोस्टली नंबर क्या होते हैं, वाई ऑन वाई बेसिस पे यहाँ पर चेक होते हैं। तो यहाँ पर एक साल पहले जहाँ पर 320 करोड़ रुपए का प्रॉफिट था, वहां पर प्रॉफिट दो सौ चौवन करोड़ रुपए का रह गया, है ना। तो इस वजह से यहाँ पर लोगों को समझ में आया कि नेट प्रॉफिट गिरता हुआ नजर आया, है ना। और जब ये नेट प्रॉफिट का, का रिलेशन ईपीएस से होता है तो ईपीएस गिरता हुआ नजर आया। तो इसलिए क्या होता है कि माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस और सवाल होते हुए नजर आते हैं और सीधे क्या होता है, लोग यहाँ पर बेचना शुरू कर देते हैं आंख बंद करके, बिना कुछ समझे और पढ़े और लिखे, है ना। तो न्यूज़ पे भी चला दिया जाता है कि इतना आ, ये इतना ज़्यादा गिरता हुआ नजर आया, ये रिजल्ट आया है, इतना डीप आ गया, आ, यहाँ पर डिप आ गया है यहाँ पर इस चीज़ में। तो सबसे पहले हम इसका एनालिसिस कर लेते हैं कि रिजल्ट वाकई ख़राब है या अच्छे है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं सेल्स। देखिए, अगर आपकी इस कंपनी की सेल्स बढ़ रही है ना, तो याद रखिए आप एक अच्छी कंपनी में हो और अच्छे ट्रैक पे आप यहाँ पर काम कर रहे हो, ठीक है ना। सेल्स का बढ़ना रिवेन्यू में ऑपरेशन, इसके operating profit, net profit, margin वगैरह में ईपीएस में हेल्प करता हुआ नजर आ सकता है आने वाले टाइम में। एक आध क्वार्टर ऊपर नीचे हो सकता है on the basis of inflation of different things जो भी हो कंजप्शन करते हुए नजर आते हैं, है ना। बट चीजें उसके बेसिस पे थोड़ा सा लंबा खेल, लंबे लॉन्ग टर्म का थोड़ा सा रखेंगे और समझेंगे तो आपको वो चीजें समझ में आएगी। तो यहाँ पर देखिए आपको समझ में आएगा कि ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे सेल्स सबसे ज्यादा है, ओके। और अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर मार्च 2022 की अगर मैं घटा दूं तो इसके अलावा हर एक साल में सेकंड पिछले 12 महीने में बारह क्वार्टर में यहाँ पर सेकंड नंबर की हाईएस्ट एवर सेल्स है। दूसरी हम बात करें एक्सपेंसेस, तो कंपनी के एक्सपेंसेस इस बार थोड़े से ज़्यादा होते हुए नजर आए हैं, ठीक है ना। कंपनी का जो कंजप्शन में पैसा है ना वो ज़्यादा यहाँ पर खर्च हुआ है। देखिए मटेरियल कॉस्ट वगैरह में 63% तक, जो कि मैं यहाँ पर अभी दिखाऊंगा अभी। तो उस वजह से यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर इनके जो नेट प्रॉफिट है ना उस यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो थोड़ा सा इस वजह से कम हुआ है। बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट को ध्यान से देखिए, आपको समझ में आएगा तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए का प्रॉफिट है, जो कि पिछले बारह क्वार्टर में हाईएस्ट एवर प्रॉफिट है। Okay, as well as yearly quarterly दोनों बेसिस पे आपको समझ में आएगा कि हाईएस्ट एवर प्रॉफिट है। मार्जिन की बात करें, यहाँ पर देखिए ईयरली बेसिस पे मार्जिन अच्छे खासे हैं। अब नेट प्रॉफिट कम क्यों है, है ना, वो अब आपको समझ में आएगा, वो समझ में आएगा इससे कि अदर इनकम, जो अदर इनकम था ना वो यहाँ पर लास्ट ईयर में दो सौ सत्तावन करोड़ रुपए का यहाँ पर इन्हें किसी चीज से फायदा हुआ था, जो कि इस बार यहाँ पर नहीं होता हुआ नजर आया। इस वजह से यहाँ पर वो यहाँ पर घाटे में थी और इस बार लगभग सोलह करोड़ रुपए का उसमें घाटा था। इस वजह से यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि इनके नेट प्रॉफिट में कम होता हुआ नजर आया। अदरवाइज ये दो सौ सत्तावन करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पर हो जाता तो इसकी सेल्स कहाँ जाती और शेयर यहाँ पर कहाँ पर जाता हुआ नजर आता, ठीक है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें इसकी वजह से ही ये सब चीज होता हुआ नजर आया। अदरवाइज कंपनी ने एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दिखाया है, कंपनी अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ रही है, सब कुछ ओवरऑल यहाँ पर क्या है अच्छा नजर आता है। अभी और डीपली थोड़ा सा अगर जाना चाहो तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि ये कंपनी है जो यहाँ पर आप दे, आप देख पा रहे होगे, ठीक है। दो सौ, यहाँ पर ओवरऑल प्रॉफिट, यहाँ पर देखिए एक्सेप्शनल आइटम लॉस गेन, यहाँ पर रेफर नोट सेवन, हाँ, तो आपको समझ में आएगा। ये देखिए इस बार केवल और केवल सत्ताईस करोड़ का प्रॉफिट था और एक साल पहले दो सौ इक्यावन करोड़ रुपए का, है ना। यहाँ पर सत्ताईस, सत्ताईस करोड़ का घाटा था और यहाँ पर इसका प्रॉफिट था। तो यहाँ पर इस वजह से ये चीजें थोड़ा सा ऊपर नीचे होती हुई नजर आई है, ठीक है। ईयरली बेस पे आप जाओगे तो ईयरली बेस पे आपको समझ में आएगा कंपनी जो बेकार काम करती हुई नजर आ रही थी धीरे धीरे यहाँ पर अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ रही है। पिछले दो हज़ार बीस के बाद, है ना, अच्छा खासा यहाँ पर कंपनी का घाटे से प्रॉफिट में आती हुई नजर आ रही है। तो लॉन्ग टर्म का व्यू थोड़ा सा चेंज करिएगा अपना, तो आपको समझ में आएगा। रिजर्व्स जो कि कंपनी के लगातार घट घटते हुए नजर आ रहे थे, है ना, वो अब ओवरऑल यहाँ पर देखिए पॉजिटिव आते हुए दिखाई दी है, ठीक है ना। उसके लिए यहाँ पर एक पीपीटी भी है, तो आप थोड़ा सा इस पीपीटी में आगे जाओगे ना तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। तो यहाँ पर देखिए, ये देखिए जो यहाँ पर घाटे में थी रिटेनिंग अर्निंग, वो यहाँ पर पॉजिटिव आती हुई दिखाई दी है, ठीक है ना। तो इनके रिजर्व्स यहाँ पर घाटे से प्रॉफिट में आए हैं। दूसरी पॉजिटिव बात, जो इनके पास सत्रह सत्रह हजार करोड़ रुपए का यहाँ पर बोरोइंग थी, वो बोरोइंग बिल्कुल खत्म हो गई है, वो पॉजिटिव चीजें हैं, ठीक है। वर्किंग प्रोग्रेस में अड़तीस करोड़ रुपए, और अभी भी इसे थोड़ा सा डीपली थोड़ा सा और नीचे जाओगे ना तो इसके नंबर्स में तो आपको समझ में आएगा वर्किंग प्रोग्रेस में फिर पैसे यहाँ पर खर्च कर रखे हैं, पॉजिटिव कैश फ्लोज कंपनी के पास है। तो ओवरऑल हम बात करें कंपनी के नंबर काफी मुझे तो इंप्रेसिव लगे, मुझे अच्छे लगे, और अगले अगले क्वार्टर के नंबर भी कंपनी के अच्छे आते हुए दिखाई दे सकते हैं। कंपनी अच्छा खासा काम कर रही है।
ओके, और मर्जर वगैरह भी होता हुआ नजर आया है। थोड़ा सा यहाँ पर जाओगे तो आपको नीचे समझ में आएगा, ये देखिए इनकी जो S E L, S E L M में यहाँ पर मर्जर होता हुआ नजर आया है। तो वो चीज़ें यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर ओवरऑल समझ में आएगा कि कंपनी यहाँ पर किस तरीके का, का काम करती हुई नजर आ रही है। तो ओवरऑल यहाँ पर नंबर्स ठीक है, सब कुछ ठीक है, पॉजिटिव कैश फ्लोज है, है ना, कैश कंपनी के पास पड़ा हुआ है। प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर देखिए थर्टीन परसेंट है, एफ आईज ने यहाँ पर सात से उन्नीस परसेंट की हिस्सेदारी बढ़ा ली है, डी आईज की हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई है। एज वेल एज यहाँ पर बात करें पब्लिक की होल्डिंग कम हो रही है, पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पर कम हो रही है, बट फिर भी यहाँ पर आपको समझ में आएगा काफी लोगों ने यहाँ पर अच्छी खासी होल्डिंग लेके रख रखी है। तो ओवरऑल यहाँ पर आप देखोगे तो चीजें यहाँ पर क्या नजर आती है, मुझे एटलीस्ट ठीक ठाक अच्छी खासी नजर आती हुई दिखाई देती है। शॉर्ट टर्म में अब कुछ भी इम्पैक्ट हो सकता है क्योंकि रिजल्ट आता है तो एक साथ ही हड़बड़ी मचती है, गिरा दिया जाता है या भगा दिया जाता है, तो उसे थोड़ा सा क्या करेंगे, इग्नोर करेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड। तो देखिए आ, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता वो किसी को नहीं पता, बट स्टिल यहाँ पर हम देखें तो थोड़ा बहुत अगर गिरता भी है तो एक अपॉर्चुनिटी रहेगी, यहाँ पर एक कंसोलिडेशन होता हुआ नजर आ सकता है। और थोड़ा सा और बातें करेंगे इससे रिलेटेड, बट हम इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, नंबरों को नोट करके चीज़ों को यहाँ पर आ, साथ में कोर्स और साथ में काम कर सकते हैं। चार्ट्स में हम बात करें, यहाँ पर ये पूरा का पूरा कंसोलिडेशन फेज में चल रहा है, है ना। यहाँ पर हम बात करें थोड़ा सा कंसोलिडेशन से, जिस दिन ये पर्टिकुलर लेवल यहाँ पर एक इसका रेजिस्टेंस भी था पचास के ऊपर, ये जैसे ही निकलता हुआ नजर आएगा ना, इसका कंसोलिडेशन हो जाएगा। तो मुझे और भी चार्ट में चीजें हैं जो मैं आपको दिखाना, आ, आ, आप, आप कभी क्लास में आओगे ना तो मैं आपको बताऊंगा। बट स्टिल यहाँ पर, यहाँ पर जैसे यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट है। सबसे पहले यहाँ पर थ्री सी पैटर्न का ब्रेकआउट भी हुआ है। यहाँ पर आ, ये बात करें फोर्टी फोर रुपीज़ फिफ्टी पैसे के आसपास का आ, यहाँ पर एक सपोर्ट नजर आता है, ठीक है। यहाँ पर से नीचे आया तो एक बार एग्जिट करने के कारण सोच सकते हैं, नीचे आएगा तब यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। बाकी चीज़ें जैसे ही यहाँ पर कंसोलिडेशन से निकलेगी दोबारा, जिस दिन भी ये शेयर यहाँ से निकलेगा ना पचास रुपये से, तो यहाँ पर थोड़ा सा वीकली चार्ट पर जाइएगा तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। थोड़ा सा यहाँ पर आगे बढ़ाता हूँ तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। यहाँ देखिए कि यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर रिवर्स कब हैंडल पैटर्न बनता हुआ, रिवर्स हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसके TARGET थोड़े से और ऊपर है, ठीक है ना, लगभग एक सौ चौंतीस रुपए तक के। जब ये जाएगा ना तो इसी तरीके से भागेगा। बाकी एक सौ चौंतीस से जिस दिन निकला तो ये शेयर चार सौ रुपये तक भी कभी गया था। धीरे धीरे कंपनी की फंडामेंटल चेंज हो रहे हैं, ओके, फंडामेंटल चेंज हो रहे हैं, तो इसका फायदा कहीं ना कहीं कंपनी के इन नंबरों पे धीरे धीरे पड़ेगा। जैसे जैसे ये पैंसठ सौ से यहाँ पर नौ हज़ार और दस हज़ार करोड़ और बीस हज़ार करोड़ तक बढ़ेगा, जो कि यहाँ पर इस ये नंबर बता भी रहे कि तेरह से चौदह, चौदह से पंद्रह, पंद्रह से इक्कीस हुआ है, तो इक्कीस से तीन भी हो सकता है, तीन से चार भी हो सकता है। और जैसे जैसे ये नंबर्स बढ़ेंगे प्रॉफिट वगैरह सब चीज़ बढ़ेगा और उस ये चीज़ें कंपनी को क्या करती हुई नजर आएगी, इसे ऊपर की तरफ लेके जा सकती है। टाइम देना पड़ेगा, है ना, और अदरवाइज ये मिड टर्म के इन्वेस्टमेंट से, लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टमेंट से मुझे लगता है कि एक अच्छी चीज़ यहाँ पर नजर आती है। थोड़ा बहुत नीचे आ जाएगा तो इसका पीई थोड़ा सा कम हो जाएगा, वो एक फायदा मिलता हुआ नजर आएगा।
बाकी पावर सेक्टर के जब पीई देखोगे तो काफ़ी शेयरों के आपको पीई काफ़ी बहुत ज़्यादा दिखाई देते हुए नजर आएंगे, जो कि आपके सामने भी है, जाके यहाँ पर देखिए तो आपको समझ में आएगा। तो पीई के बेसिस पर कभी काम नहीं करना चाहिए, वो भी यहाँ पर देखिए। बाकी वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा। नंबर्स को और ध्यान से पढ़ना है तो जाके इनकी यहाँ पर जाइएगा, ओके, क्वार्टरली रिजल्ट्स पे यहाँ पर जाइएगा तो ये पीडीएफ है, क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर ये ओपन हो जाएगी। So thank you so much, God bless.